जब भी देशभक्ती की बात होती है, तो आज भी दो सबसे महतोपुन गाने देशभक्तों के लिए प्रेणा का श्रोत बनते हैं मेरा रंग दे बसंती चोला सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजूय का तिल में है इन दोनों गानों को सुनने के बाद हमारे मन में जो उत्सा उत्पन होता है, उसकी कोई तुलना नहीं की जा सकती आज भी जब युवा इन गानों को सुनता है तो उसके अंदर देश भगती की भावनाई उफान मारने लगती है ये दोनों गाने महान करांती कारी भारत मा के सच्चे वीर सपूत और आजादी के आंदोलन कारियों के सबसे लोग प्रिये कवी राम परसाद बिस्मिल ने लिखे थे जी हाँ आज हम बात करेंगे वीर शहीद राम परसाद बिस्मिल जी की जब जब भारत के स्वाधिंता इतिहास में महान करांती कारियों की बात होगी तब तब भारत मा के इस वीर सपूत का जिक्र ना हो ये भला कैसे हो सकता है राम परसाद बिस्मिल एक महान करांती कारी ही नहीं बलकि उचकोटी के कवी, शायर, अनुवादक, बहु भाशाविद, वैसाहित्यकार भी थे इन्होंने अपनी बहादुरी और सूजबूज से अंग्रेजी हुकूमत की नींदोडा दी थी और भारत के आजादी के लिए मातर 30 साल की उम्र में अपने प्राणों की आहूती दे दी बिस्मिल उपनाम के अतिरिक्त वे राम और अजात के नाम से भी लेखव कवीताईं लिखते थी उनकी परसिद रचना सर फरोशी की तमन्ना गाते वे नय जाने कितने क्रांतिकारी देश की आजादी के लिए फासी के तक्ते पर जूल गए राम परसाद बिस्मिल ने मैनपुरी कांड और काकोरी कांड को अंजाम देकर अंग्रेजी सामराजे को हिला दिया था लगबग 11 वर्ष की क्रांतिकारी जीवन में उन्होंने कई पुस्तकें लिखी और स्वम ही उन्हें परकाशित भी किया उनकी जीवन काल में परकाशित हुई लगबग सभी पुस्तकों को बिर्टी सरकार ने जब्त कर लिया पार्टी के कारी हेतु धन की अविशक्ता पूर्ण करने के लिए बिस्मिल ने सरकारी खजाना लूटने की योजना बनाई उनके नेत्रितों में कुल दस लोगों जिनमें अश्फाक उल्ला खा, राजेंदर लाहिडी, चंदर शेख राजाद, सचिंदर नाथ बक्षी, मनमत नाथ गुप्त, मुकुंदी लाल, केशव चक्रवर्ती, मुरारी शर्मा और बनवारी लाल आदी शामिल थी उन्होंने लखनव के पास काकोरी स्टेशन पर ट्रेन रोग कर 9 अगस्ट 1925 को सरकारी खजाना लूट लिया, 26 सितंबर 1925 को बिसमिल के साथ पूरे देश में 40 से भी अधिक लोगों को काकोरी डकेती मामले में गिरफतार कर लिया गया, उसके बाद उन्हें फासी की सजा जिस दिन उन्हें फासी दी जानी थी, उस दिन बिसमिल सुबह कसरत कर रहे थे, उन्हें कसरत करता देख जेलर आश्चरे में आ गया, जेलर उनसे पूछ बैठा कि तुम्हें कुछ ही घंटे में फासी होने वाली है, कसरत क्यों कर रहे हो, तो बिसमिल ने जवाब दिया कि वे भारत माता के चर्णों में अर्पित होने वाले फूल हैं, उन्हें मुर्जाया हुआ नहीं होना चाहिए, बलकि स्वस्त वे सुन्दर दिखना चाहिए। ये थे वीर शहीद राम परसाद बिस्मिल जी, हमें गर्व है हमारे वीर क्रांती कारियों पर और हमें इनके जैसा बनना है, जैहिंड, जैभारत